Amit Shah साहब के बारे में पूरा देश जानता है, वर्ड is word, जो बोलते हैं वो करते हैं, जो जनाधार वाला नेता है।
जनाधार तो नीतीश कुमार के पास भी है, पूरा लवकुश समाज, पूरा अति पिछड़ा पिछड़ा लालू यादव के पास जनाधार है।
देखिए, कभी था,
आप मन बना चुके हैं
अरे जब मन नहीं बना तो फिर आदमी क्यों जाएगा।
जी।
एक कुशवाहा का एक एक वोट के लिए नीतीश कुमार को तरसना पड़ेगा, लालू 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 यादव को तरसना पड़ेगा।
ये कुशवाहा आपके साथ हैं, पूरा कुशवाहा समाज आपके साथ है।
ये ये मेरा गारंटी है, मैं चैलेंज के साथ इस बात को कह रहा हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। मेरे साथ बात करने के लिए पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि जी हैं, इनसे बात करेंगे। नागमणि जी, आप Amit Shah से मुलाकात किए हैं, क्या मुलाकात हुई, क्या बातचीत हुई?
देखिए, देश के राजनीतिक चाणक्य और सरदार वल्लभ भाई पटेल के एक तरह से उत्तराधिकारी के रूप में देश के गृह मंत्री काम कर रहे हैं और पूरा देश इस बात को मानता है।
जी।
तो मैंने कल उनसे मिले और मैंने इस बात को कहा हूँ कि बिहार में लालू नीतीश गठबंधन को दुरुस्त करना है तो शोषित इंकलाब पार्टी के साथ आप गठबंधन करें। हमने दो साल पहले शोषित इंकलाब पार्टी बनाया हूँ और बिहार झारखंड के पैमाने पर लगातार पार्टी को मजबूत करने का काम किया हूँ। बिहार में जो तमाम पिछड़े वर्ग के लोग हैं, दलित समाज के लोग हैं, माइनॉरिटी के लोग हैं, वह शत प्रतिशत अमर शहीद जगदेव प्रसाद के नीति और सिद्धांत में विश्वास करते हैं और उस विचारधारा के समर्थक हैं।
आप Amit Shah के साथ मिलकर के नीतीश कुमार को हराएंगे?
नहीं, बिल्कुल, चूँकि नीतीश कुमार का शासन सत्रहवां साल चल रहा है और लालू जी का पंद्रह साल का शासन, ये बिल्कुल जो बेसिक जो समस्या है शिक्षा का, स्वास्थ्य का, हर क्षेत्रों में विकास का, विधि व्यवस्था का, सभी क्षेत्रों में बिल्कुल
जी।
फेलुअर हो चुके हैं। इसलिए बिहार की आम जनता चाहती है, लेकिन बीजेपी को तो उस तरह का अल्टरनेट बनाना चाहिए ना जो जनाधार वाला नेता है।
जनाधार तो नीतीश कुमार के पास भी है, पूरा लवकुश समाज, पूरा पिछड़ा पिछड़ा लालू यादव के पास जनाधार है।
देखिए, कभी था जब हमारे ऐसे लोग बीजेपी अलायंस पार्टी में चला जाएगा तो खास तौर से कुशवाहा का एक एक वोट के लिए नीतीश कुमार को तरसना पड़ेगा, लालू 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 यादव को तरसना पड़ेगा।
जी। ए, कुशवाहा आपके साथ हैं, पूरा कुशवाहा समाज आपके साथ है,
ये ये मेरा गारंटी है, मैं चैलेंज के साथ इस बात को कह रहा हूँ।
पूरा कुशवाहा समाज आपके साथ है।
अरे भैया, एक समीकरण की बात होता है ना।
जी। जी।
आप सपोज करो कि सम्राट चौधरी जी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बन गए, अभी दूसरा एक जो पाँच परसेंट का नेता हो तो उपेंद्र कुशवाहा भी एनडीए के साथ हैं, और नागमणि अगर एनडीए के साथ आ गया तो सेंट परसेंट कुशवाहा का वोट तो एक उल्लू भी जानेगा बिहार का कि टोटल वोट जो है एनडीए गठबंधन को जाएगा।
जी। नीतीश कुमार को कुशवाहा का वोट नहीं मिलेगा।
बताया तो कि एक एक वोट के लिए तरसना पड़ेगा। नागमणि ए, महा ए, ये एनडीए में आ गए, ठीक है।
जी। जी।
और जैसा Amit Shah सबसे बात हुई है, अमित साहब Amit Shah साहब के बारे में पूरा देश जानता है, वर्ड is word, जो बोलते हूँ करते हैं। और यही कारण है कि Amit Shah जी पर किसी को डाउट का सवाल नहीं होता है।
Nitish Kumar तो बीजेपी को हराने के, के लिए प्लान तैयार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बीजेपी को हराना है।
इसलिए देखिए, मैं कंडीशनल बात बोल रहा हूँ ना, जातीय समीकरण और नेताओं का समीकरण जिसके पक्ष में होगा वह गठबंधन मजबूत होगा, और जो हम लोग की ताकत है वह जिसके साथ जाएगा।
जी।
मैं अभी भी कह सकता हूँ कि अगर हम लोग महागठबंधन के साथ गए तो महागठबंधन का पलड़ा भारी हो जाएगा, अगर हम लोग इधर आए तो इधर का पलड़ा भारी होगा।
जी।
हम तो कंडीशनल बात बोल रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं है कि Amit Shah साहब से हमारा क्लियर कट बात हुआ है, और जल्द ही इस पर हम लोग वो भी निर्णय करेंगे और हम लोग भी निर्णय करेंगे।
आप मन बना चुके हैं।
अरे जब मन नहीं बना तो फिर आदमी क्यों जाएगा?
जी।
मन बना है तब ना उनके पास हम लोग गए, और उन पर पूरा देश का लोगों को विश्वास है, क्योंकि वर्ड इज वर्ड, जो बोलते हूँ करते हैं।
नीतीश कुमार 2024 का प्लान तैयार कर रहे हैं, पूरे विपक्ष को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं।
अब उस पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं है, समय आएगा तो उन प्रॉपर वे में आम लोग को पता लग जाएगा कि हमारा सोच क्या है और मेरा एक्टिविटीज़ क्या है।
जी। चलिए, शुक्रिया सर, थैंक यू.